नमस्कार, स्कूल विद्याती चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत, मेरा नाम है सोनाली जाधाओ, स्कूल विद्याती ये चैनल खास करके, स्कूल गोइंग स्टूडंट्स और उनके पैरेंट्स के लिए बनाया गया है, ताकि उनको पढ़ने में थोड़ी हेल्प जो की टॉपिक है, शब्द समोहा बदल एक शब्द, इसका ये पार्ट फोर है, इसके पहले के पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट त्री हो चुके है, तो ये क्या होता है क्वेश्चन, कि आपको बहुत-बड़ा लंबा सेंटेंस अकर बोलना नहीं है, तो हम एक ही बोल सकते है, उसको बोलते है, शब्द के समोहा के जगह पे एक ही शब्द बोलना, ये आपको शब्द संपदा, शब्द संपति ये जो व्याकरण विभाग में क्वेश्चन आता है, उसमें ये एक मार्क के लिए क्वेश्चन आता है, तो आज का वीडियो स्टार्ट करते पहला है कानास गोड लागणारे मतलब जो कान को अच्छा लगे उसको बोलते है करण मधूर मतलब जैसे कि हम लोग बोलते है कि किती छान अस करण मधूर अस गीत आहे मन्ज़स कानाला अईकैला आवडेल अस त्याला मन्टा करण मधूर ठीक है पुड़े जविया दुसरा शब्दा है कर्तुत्व गाजव लेला प्रदेश मतलब ऐसा एरिया ऐसा इलाका जहाँ पे आपने आपका बहुत ही नाम कमाया है तो उसको बोलते है कर्म भूमी जैसे अलग-अलग राजा होगी जैसे कि शिवाजी महाराजिश की कर्वा भूमी कौन सी है महाराश्र कारण मह महाराश्र सठी महाराश्रा तिल जनते सठी बरपूर काम केलेले आहे बरपूर लढ़ाया केलेले आहे ता मुले शिवाजी महाराजान चे कर्म भूमी ही काया है महाराश्र आहें मेंट्रस कर्तुत्व गाजव लेला जो प्रदेश अस्तो त्याला कर्म भूमी असम हनतात ए ये शब्द आपके अभंग में भी आया है संतवाणी में सो दूसर्याचे दुख पाहुन जाला खूप दया एते हल हल व्यक्त करतो जो मानुसाला कनवालू असमंटला जाता पुड़े जव्या तीन शब्द इतापन बगित लेला है कानास गोड लागनारिक करन मधूर कठोर शब्द नि केलेला उपदेश कठोर यानि की कड़क शब्दों में अगर आपको कुछ समझाया है उपदेश दिया है तो उसको मराथी में एक शब्द में क्या बोलते है कान उघडनी मतलब कान को उघडा है मतलब कुछ बोला है जिसके वज़े से आपको कुछ समझ म आया है इसको हम लोग डाटना भी बोल सकते हैं कि आप अगर कोई गलत काम करते तो आपको जो डाट मिलती है उसको कान उघड़नी ऐसे भी बोला जाता है आणि मराठी मुलानना है सांगते कि कठोर शब्दा निज़त तुम्हा लगाई उपदेश केला से तो त्या उपदेश आला कान उघड़नी ऐसे मंटल जाता मढके बनवनारा कोर अस्तो कुम्हार कुम्भार कुम्भ कुम्भ मंजस्का हिंदी के बच्चों को भी यह चीश समझ मेरागी जो मटके बनाता है उसको कुम्हार डोलते हैं और मराठी में कुम्हार ऐसे लिखा जाता है दगडात कोरलेली लेनी जे आदिवासी लोक होती अश्मयूगात राणारीजी लोक होती ती काय कराईची दगडान मदे चित्र काडाईची या किवा काय कराईची दगडान वर कोरीव काम कराईची तो दगडात कोरलेली जे लेने आसता त्याना कोरीव लेनी अस एका शब् कोरी व लेंद मतलब जो दगण मतलब जो चटान होती है चटान पे जो और गाम किया जाता है चित्र बनाए जाते है उसको लेंद बोला जाता है उड़े जाला लाज नाहीं असा मतलब जिसको शरम ही नहीं है बिलकुल उसको मराठी में बोलते है कोडगा कि तो माणूस ना खुब कोडगा चाहे कोडगा में निरलज बेशरम ऐसे कोडगा हाश अफद लक्षा ठेवा कोड़िया वधी रुपयां सा मालक ऐसा इंसान जिसके पास बहुत कोड़ी रुपय है बहुत सारे पैसे है उसको बोलते है कोड़िया धीश आगे नहेमी घरात बसुंद्रानारा ऐसा इंसान जो हमेशा घर पे बैठा रहता है कहाँ पर जाता नहीं गुमता नहीं किसी से मिल जुलता नहीं है हमेशा घर पे ही अकेला बैठा रहता है उसको क्या बोलते हैं मराठी में घर कोमड़ा है अब हिंदे के बच्चे यहापे कंफ्यूस मत हो जाई यहापे कोमड़ा मतलब आपको चिकन या फीर कौकी ध्यान में नहीं रखना है यह एक नॉर्मल वर्ड है जाधा है घर कोमड़ा का मतलब होता है ऐसा इंसाँ जो हमेशा जाधा करके घर में टाइम पेंड़ करता है आगे जायंगे 10 जन्मा पासुनत श्रिमंत अचनारा जन्मा पासुनत श्रिमंत घराना तो जन्मा जालेला आहे तो ताला पड़ मंटो गर्भ श्रिमंत गर्भ श्रीमंत अई जन्मा जते जिस बच्चे का जन्म Бहत अमीर फैमिली में होता है उस बच्य को मराठी में बोला जाता है ही गर्भश्वी मन्त जो पाठांतर होता है जो चैप्टर से या फिर क्वेश्चन के आंसर आप याद करते है उसको बुला जाता है मराथी में घोकम पट्टी, ठीक है, आगे, गाई, गुरे, गुरे हो गया है आपे, गुरे ऐसे है, गाई गुरे बांधून ठेवनाची जागा, मतलब जहाँ पे गाई, बैल, भैस, यह सब बांध के रखते हैं घर के बाजु में, तो उस जगह को क्या बोला जाता है, इन मराथी पटिक्विलर तो गोठा बोला जाता है, मराथी मुला नमाईते कि आपण गावी जवाजा तो तेवा आपले घराचा बाजुलाज एक गोठा अस तो तो ते आपण गाई, बैल, शेडी, जे काई अस तत आपले आपले कडे, आनिमल्स ते इसे तो खर्च करत अस तो, तो ते आला उधर्या, उधर्पटी करना रहा, कि वह खर्चे का से दोनी शब्दापन वापरतो, जो हमेशा पैसे खर्च करता रहता है, उसको मराथी में बोला जाता है, उधर्या या फिर खर्चिक, खर्चा करने वाला, ओके, सो आज हमने 15 द दो मिनिट का काम होता है, पर इसे आपके रिवाईस होती है, रिविजन होती है, कानास गोड लागनारे करन मधूर, कर्तुत्व गाजव लेला प्रदेश, कर्म भूमी, दूसर्याचे दुख्ख पाहुन कलवल नारा, कनवालू, कठोर शब्दानी केलेला उपदेश, कान गडनी, मडके बनवनारा, कुम्भार, दगडात कोरलेली लेनी, कोरीव लेनी, जाला लाज नाही असा, कोडगा, कोट्या वधी रुपयांचा मालक, कोट्या धीश, नहमी घरात बसुन रहाणारा, घर कुम्डा, क्रिश्चन लोकांचे प्राथना स्थल, चर्च, आगे, सैनियाची चक्राकार केलेली रचना, चक्र व्यूह, जन्मा पासुन श्रीमंत असनारा, गर्भ श्रीमंत, मोठ मोठ्याने केलेले पाठांतर, घोकम पट्टी, गाई गूरे, यहाँ, इकड़े मी करेक्शन करूं देते, गाई गूरे बांधून ठेवनाची जागा गोठा, सतत पैसे खर्च करणारा खर्चिक आणि उधला, सो अशाप्रकरे अपनी ते 15 शब्द समोहा बदल एक शब्द पाहिले आहे, आणि सग्यात महत्वाची गोष्टा की यहाची जी PPT आहे, PDF आहे, ती तुम्हाला मी डिस्क्रिप्शन बॉक्स मदे देते, जने लिए ता ये तिल बगुन, ठीक है? तो आई होब तुम्हाला या वीडियो आवड ले आसतील, आणि जर आवड ले आसतील, ता प्लीज वीडियो ला लाइक करा, चानल ला जाननी अजुन परें ता सब्सक्राइब के लिए ला नाही है, ता यानल ला सब्सक्राइब करा, आणि बेल आईकोन वर आठवाणी ने क्लिक करा, जेने करून आशा नवनवीन वीडियो जेवाए ता, ता सब्सक्राइब करा, हिंदी वाले बच्चों के लिए यही बात बूलना चाहती हूँ, कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा, आपको पढ़ाई म इस वीडियो की हेल्प हो रही होगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे, और आपके जो दोस्त है, उनको भी इसका फाइदा होगा, ये आपको बात पता है, तो उनसे भी शेयर कीजे वीडियो ताकि सबको फाइदा हो सके, और सब आगे बढ़ सके, तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच, अगर आपके कोई डाउट सोंगे, तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में जाएए और कॉमेंट कीजे, धन्यवाद,